जब भगवान का घर में वास होता है तो मिलते हैं यह ग्यारह संकेत। दोस्तों अगर हर सुभा आपको यह संकेत मिलते हैं, तो आप समझ ले कि आपके घर में इश्वर का वास हो चुका है। वह क्या है संकेत। आज हम इसी पर बात करेंगे। भगवान को खुश करने के लिए लोग बहुत सारी पूजा पाठ और व्रत करते हैं। भगवान के आगे सुबह शाम दीपक जलाने से लेकर भोग भी लगाते हैं। ताकि भगवान की कृपा उन पर बनी रहे और उन्हें जीवन में किसी भी तरह की समस्या का सामना ना करना पड़े। यह तो हम सभी जानते हैं कि भगवान की पूजा और अर्चना करने से वह हमसे प्रसन होते हैं। पर क्या आप जानते हैं? कि वहा हमें इस बात का संकेत भी देते हैं. आईए जानते हैं इन संकेतों के बारे में जो आपको यहां बताते हैं कि भगवान की विशेश कृपा आप पर है. दोस्तों जब आप पूजा पाठ करते हैं तो इश्वर का वास आपके घर में होता ही होता है. चाहे वह प्रत्यक्ष रूप से हो या फिर अप्रत्यक्ष रूप से वह जब घर में वास करते हैं तो आपको महसूस हो ही जाता है. कई बार आप उन्हें देख भी पाते होंगे. कई बार ऐसा होता है कि भगवान तो आपके घर में वास करते हैं लेकिन आपकी कुछ गल्तियों से लोट जाते हैं आपके कुछ कर्मों से वो लोट जाते हैं क्योंकि उस समय अक्सर लोग यह गल्ती करते हैं वह कभी पूजा पाठ करते हैं और फिर छोड़ देते हैं, फिर कुछ दिन बाद पूजा करते हैं, उसे छोड़ देते हैं, तो यहाँ सब सही नहीं होता, इससे ईश्वर चले जाते हैं, यहाँ आपको कभी नहीं करना चाहिए. बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं, जिनके घर में ईश्वर तो वास करते हैं, लेकिन उन्हें स्वयम इस बात का पता नहीं होता और वह स्वयम उनका अपमान करके उन्हें वापस भेज देते हैं, यहाँ कहकर कि मैं ईश्वर की पूजा तो रोज करता हूँ, लेकिन तब भी इश्वर मुझे क्यों नहीं दिखते तो आपके यह सब कृत्य आपके इश्वर को रूट कर देते हैं तो इसलिए आपको आज हम वह संकेत इस विडियो में विस्तार से बताएंगे जिससे आप स्वया जान पाएंगे कि इश्वर आपके घर में आचुके हैं तो आएए जानते हैं उन संकेतों के बारे में जब आप सो रहे होते हैं और ब्रहमा मुहुर्थ में उठ जाते हैं हर रोज आपकी मीन इसी समय खुल जाती है साथ ही यदी ब्रहमा मुहुर्थ में ही कोई ऐसा सपना दिखाई देता है जैसे कि मंदर में आप पूजा कर रहे हैं मंत्रों का जाप कर रहे हैं तो ब्रहमा मुहुर्थ में देखे गए ऐसे सपने भी इस बात का संकेत होते हैं कि इश्वर आपके घर में है यदि आपको ब्रहमा मुहुर्थ में ही शंक की आवाज सुनाई देती है मंत्रों की आवाज सुनाई देती है घंटियों की आवाज या कोई नाम जैसे कि कोई आप से राम राम कह रहा है ऐसी आवाज अगर आपको सुनाई देती है तो यहां दूसरा संकेत होता है जिससे यहां पता चलता है कि भगवान आपके घर में आ गए है जब भी आप सुभा सुभा नहा धोकर तयार होते हैं तब आपको एक अलग सी सुगंध आती है यहां एक अजीब सी सुगंध होती है जो आपके घर में किसी को नहीं आती केवल आपको महसूस होती है यहाँ ना तो किसी इत्र की सुगंध होती है ना ही अन्य किसी अगरबत्ती या अन्य किसी चीज की बस आपको यहाँ अजीब सी महकाती है यहाँ सुगंध आपके मंदिर घर में से आती है अब वहाँ घर में जिस जगह होगा वहीं आपको यहां महक आती है और जितना आप अपने घर के मंदिर के पास जाते है उतनी आपको महक ज्यादा आती है दोस्तों यहां महक देवी देवताओं की होती है जिससे आपको पता चलता है कि इश्वर आपके घर में वास कर चुके हैं, अब जो नकारात्मक उर्जा होती है, जब इनका घर में आगमन होता है, तो आपको घर के भीतर दुर्गंद आने लगती है, लेकिन जब इश्वर का वास होता है, सकारात्मक उर्जा का प्रवेश होता है, तो आपको सुगंध आने लगती है यह महग बहुत ही अच्छी होती है प्यारी सी होती है मीठी सी होती है जो आपका मन पूरी तरह मोह लेती है जब भी आप पूजा करने जाते हैं तब उसी समय यदि कोई जीव यानी की कुत्ता बिल्ली गाय या फिर अन्य कोई भी व्यक्ति भिक्षु आपके इद्वार पर आ जाता है और यह आपके साथ हफते में तीन चार बार लगातार हो रहा है कि आपके पूजा करते समय में ही वह आ रही है तो इसका मतलब है कि इश्वर आपके घर में दस्तक दे रही है उनका आगमन हो रहा है क्योंकि जो गाय होती है वह भी माता का स्वरू कुट्ता भी भैरव बाबा का प्रतीक माना जाता है या फिर कोई याचक आता है तो वह भी ईश्वर के किसी ना किसी रूप में आ रहा है तो हमें कभी भी उन्हें भगाना नहीं चाहिए बलकि उन्हें संतुष्ट करना चाहिए अर्थात उन्हें भोजन करवाना चाहिए उ सबसे बड़ा दान भोजन का पानी का माना जाता है। अगर आपको रात में नीन्द के दौरान बार-बार सपने आते हैं और सपनों में मंदिर भगवान की मूर्ती या फोटो दिखाई देती हैं। तो इसका मतलब है कि आप पर भगवान की कृपा बनी हुई है। कई बार ऐसा होता है कि आप किसी चीज को लेने के लिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन लेते वक्त आपके मन में उसे लेकर कुछ संशया जाता है। सब कुछ ठीक होने के बाद भी कुछ ऐसा होता है कि हमें उस फैसले को लेने से मन रोकता है। इसका मतलब यहां माना जाता है कि आपके साथ किसी देविय शक्ती का आशीरवाद है, जिन लोगों पर भगवान की कृपा होती है, वह अमीर हो या गरीब उन्हें हर जगा सम्मान मिलता है, अगर किसी को कम मेनत करने पर भी सफलता हासिल होती है, तो यहां भगवान की ही कृ परिपा की निशानी है, भगवान उन्हें हर परिशानियों से बचा लेते हैं, जिन लोगों से भगवान खुश रहते हैं, वह हर परिस्थिती में खुश रहते हैं, उनके जीवन में भले ही कितने दुख क्यों ना हो, वे हमेशा खुश ही रहते हैं, उन्हें कभी भी किसी भी परिशानियों से डर नहीं लगता, वह हर मुसीबत को आसानी से पार कर लेते हैं, उल्लू दिखना है शुप, हिंदू धर्म में उल्लू को काफी एहम दर्जा दिया गया है, उल्लू को माता लक्षमी का वाहन माना जाता है, लिहाजा यदि आपको कहीं उल्लू दिखाई दे, तो यह एक बेहत ही शुप संकेत माना जाता है, किसी जगा अचानक उल्लू दिख जाए तो समझ लीजिए कि जल्धी मा लक्षमी आपके घर में पधारने आ रही है, खानपान में आने लगता है बदलाव, मा लक्षमी जिस घर में भी आती है, उस घर में लोगों के ख लोगों को कम खाना भी परियाप्त लगने लगता है, इसके अलावा ऐसे घरों के लोग नशा और मानसाहार से भी दूरी बनाने लगते हैं, धन की देवी मा लक्षमी को साफ सफाई बहुत पसंद है, जिन घरों में साफ सफाई होती है, माता लक्षमी उसी घर में वास करत इसके अलावा मा लक्षमी को सफाई में इस्तमाल की जाने वाली जाडू भी बहुत प्रिय होती है, कहा जाता है कि सुबह के समय कहीं जाते हुए यदि आपको कोई घर के बाहर जाडू लगाता हुआ दिख जाए, तो यहां बहुत ही शुप संकेत होता है, शंक की आवाज देती है शुप संकेत, हिंदू धर्म में शंक को एक एहम स्थान दिया गया है, इतना ही नहीं शंक की आवाज भी काफी शुप मानी जाती है, इसलिए किसी भी शुप अवसर पर होने वाली पूजा पाठ में शंक बजाया जाता है, यदि सुबह उठने के बाद आपको शं की आवाज सुनाई देना आपके घर में मा लक्ष्मी के आगमन का संकेत देते हैं, यदि आपको लगातार तीन दिनों तक घर से निकलते समय नीलकंथ पक्षी दिखाई दे तो समझ जाये कि भगवान ने आपकी सुन ली है, आपकी जल्द ही कोई बड़ी मनोकामना पूरी होने वाली है, नीलकंथ पक्षी का दिखना महादेव की कृपा होने का इशारा होता है, यदि आपके घर के सामने अकसर सफेद गाय आने लगे, या किसी दिन सफेद गाय आपके घर के सामने आकर अपने बच्छडे को दूध पिलाए, तो यहाँ देवी देवताओं की दूर होने वाली है, भगवान आपके सारे कश्ट और बुरे दिन खत्म करने वाला है, यदि घर के मुख्य द्वार के आसपास चडिया घोसला बना ले तो यहाँ बहुत ही शुप संकेत होता है, यहाँ इस बात का प्रमान है कि आपकी पूजा सफल हो गई है, चडिया और उनके बच्चों को गलती से भी ना सताए, बलकि उनके लिए दाना पानी रखें, यदि पूजा करते समय आप इतने भावपूर्ण हो जाए, कि आपकी आंखों से आंसु निकलने लगे, तो यहाँ इस बात का संकेत है कि ईश्वर ने आपके मन की पुकार सुन ली है, आप सुबह पूजा करने के बाद घर से बाहर जाए, तो कहीं आपको बंदरों का जुन्ड दिख जाए, तो यहाँ भी बताता है कि आपकी पूजा सिद्ध होने वाली है, आप पर भगवान महरबान है कोशिश करें कि उन बंदरों को भोजन दे, यदि आपके घर में बिना किस अगरबत्ती रूम स्प्रे या आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंस के इस्तिमाल के भी घर में खुश्पू और ताजगी महसूस हो तो यहाँ समझ ले कि आप पर ईश्वर की कृपा है, साथ ही जल से जल्द आपके दिन फिरने वाले हैं, पूजा के दौरान घर में किसी अति अतिथी का आना भी भगवान की कृपा का संकेत है, यदि अतिथी कोई तौफा भी लेकर आए, तो यहाँ साफ इशारा है कि भगवान ने आपकी पूजा स्वीकार कर ली, यदि पूजा के समय जलाएं हुए दीपक की लो अचानक से तेजी से जलने लगे, तो समझ जाएं कि आपकी पूजा सिद्ध होने वाली है और इश्वर की कृपा से आपके दुख भरे दिन जल ही दूर होने वाले हैं, अगर अकसर आपकी मीन सुभा तीन बजे से पांच बच कर तीस मिनट बजे के बीच यानि की ब्रहमा मुहूर्थ में खुले, तो यहाँ भी इश्वर क कि भघवान आपकी भक्ती से प्रसंद है। जिस व्यक्ति की नीनध अचानक से बार बार राद के तीन बजे के बाद खुलती है, तो इसे मामूली बात ना समझे। यह संकेत बहुत ही शुक माना जाता है। ऐसा माना जा जाता है कि रात के तीन बजे के बाद देवी देवताओं की शक्तियां जागरित हो जाती है। जो कि आप से बहुत कुछ कहना चाहती है। ऐसे में आपका बार-बार तीन बजे के बाद उठना काम्याब होने का संकेत है वही रात के तीन बजे के बाद देवी देवताओं से मांगा हुआ वर्दान कभी खाली नहीं जाता है इश्वर आपकी प्रार्थना अवश्य सुनते हैं अगर आपको आपके सपनों में उचे उचे परवत दिखाई देते हैं और वहां से बहता हुआ ज़र्ना आपको दिखाई देता है और इस जल को आप पी लेते हैं तो निश्चित तोर पर आपको काम्याबी अवश्य प्राप्थ होती है अगर आप अपनी शिक्षा का सही प्रयोग करके उससे परिवार चला पा रही है तो यह ईश्वरिय क्रिपा से ही संभव है दुनिया में तमाम ऐसे लोग हैं जो शिक्षित होने के बावजूद शिक्षा का सही प्रयोग नहीं कर पाते जिन लोगों की सेहत अच्छी रहती है उन पर भी परमेश्वर की विशेश क्रिपा है सेहत खराब होने से सिर्फ आपके शरीर पर ही असर नहीं पड़ता बलकि काफी आर्थिक नुकसान भी होता है इसलिए निरोगी काया प्राप्त किये लोगों को खुद को भाग्यवान मानना चाहिए यदि आपको जीवन में सुयोग्य जीवन साथी मिला है तो यहां भी परमेश्वर की कृपा से ही संभव है एक अच्छा जीवन साथी आपके पूरे जीवन को खुशाल बना सकता है लेकिन अगर जीवन साथी खराब मिल जाएं तो पूरी लाइफ जगडे और क्लेश के बीच गुजरती है अगर किसी व्यक्ति की संतान आज्याकारी है तो यहां भी परमेश्वर की ही कृपा है वरना आज के यूग में ज्यादातर लोग अपनी संतान की वज़ा से ही दुखी है सही गलत के बीच अंतर करने की क्षमता जिन लोगों के पास है उन पर उनके इश्टदेव का आशीरवाद होता है भगवान के दर्शन सपने में करने वाले लोगों पर भी देवी देवताओं की क्रिपा होती है वरना परमेश्वर को देख पाना हर किसी के लिए संभव नहीं होता जिस व्यक्ति का क्रोध परवश है जिसका मन शांत रहता है जो हर परिस्थिती से सामाने रहकर निपटना जानता है ऐसे लोगों पर इश्वर का हाथ होता है कभी यह संभव हो पाता है भगवान हमें अपने वास्तविक रूप में दिखाई नहीं देते लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें भगवान के तुल्य माना जाता है इनमें माता पिता, गुरु या ब्रहमन है इनमें से कोई भी व्यक्ति पूजा के दौरान आपके घर में प्रवेश करता है तो यहां बहुत शुब माना जाता है आपको उन्हें घर से खाली हाथ नहीं लोटाना चाहिए पूजा के दौरान अगर भगवान की मूर्ती या प्रतिमा से कोई फूल या माला आपके पास गिर करा जाए तो यहां बहुत ही शुब संकेत है इससे पता चलता है कि भगवान की कृपा आप पर बनी हुई है और आपकी मनोकामना जल्धी पूरी होने वाली है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो अगर अपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो को एक लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप और आपका परिवार और आपके मातापिता सभी स्वस्त रहे ऐसी हमारी कामना है धन्यवाद